प्रतियों आज सुभव तीन बच्चों जो प्रत्योगी परिक्षा में तयारी कर रहे थे दिल्ली में आकर दूर दूर से हिंदोस्तान प्यालग-अलग कोने से लोग आते हैं, बच्चे आते हैं, पढ़ने आते हैं, तयारी करने आते हैं आज तीन बच्चों की बेस्मेंट में पानी घुसने से मौत हो गई ये सुनकर और वो भी देश की राजधानी के बारे में सुनकर बहुत ही बुरा लगता है अजीव लगता है शरम आती इस राजधानी में लोग आते हैं अपने सपने पूरे करने हैं वहाँ आकर बच्चों की जान चली जाए वो भी गहर जिम्मेदाराना तरीके से बिल्डिंग्स बनाई गई उनको लाइसेंस दिया है या नहीं दिया, एमसीडी का क्या इसमें रोल है, सरकार का क्या रोल है, ये सब सवाल हम सब के दिमाग में है, ये कोई नैचरल डिजास्टर से मौत नहीं हुई है, ये मौतें मानव निर्मित रासदी हैं, this is a man-made डिजास्टर, ये कौन है इसके पीछे, जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, उनक हैं कि घटनाएं फिर ना हो, अभी कुछ दिन पहले पटेल नगर में करेंट लगने से एक बच्चे की मौत हो गई, माता पिता दूर दूर से देश के कोने कोने से बच्चों को यहां बेजते हैं, दिल्ली में बेजते हैं, ताकि तैयारी करें, तत्योगी परिक्षाओं की कोचिंग लें, और जिन्दगी को आगे बढ़ें, उनकी जिन्दगी यूँ बीच में खत्म हो जाए, वो भी इसलिए कि गयर जमेदाराना MCD है, गयर जमेदाराना सरकार है, यह अच्छी बात नहीं है, रिदय विदारक है, और सरकार को तुरंत इसमें कदम उठाने चाहि जिन्दगी देहिन